जबरदस्त हलचल कल हमने देखी और एक तरह से शक्ति प्रदर्शन करते हुए नजर आए पहले अजीत पवार और फिर शरद पवार। आज भी शरद पवार दिल्ली में हैं, राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक करने वाले हैं, उसके अलावा प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे। मुंबई में किस तरह की हलचल है? अजीत पवार से मिलने कई नेता पहुंचे, रामदास आठवले को अभी हमने सुना भी।
बिल्कुल, अजीत पवार से मिलने के लिए बड़े नेता पहुंच रहे हैं। अजीत पवार गुट में जो NCP के नेता है वो बड़े नेता हैं पंकज, और शरद पवार के साथ जो आपको विधायक नजर आ रहे हैं, एक तो संख्या उनकी कम है और उसमें से कोई भी ऐसा बड़ा चेहरा, बड़ा नाम नहीं है। तो जो बड़े नाम है वो अजीत पवार के साथ हैं और सवेरे से मीटिंग का सिलसिला जो है उनके बंगले पर जारी है। साथ ही दूसरे पार्टी के नेता जो अब NDA में अब शामिल हो गए अजीत पवार, तो NDA के दूसरे नेता भी उनसे लगातार मिल रहे हैं, तो बैठकों का दौर चल रहा है। वहीं छगन भुजबल जो अजय अजीत पवार गुट के मंत्री हैं और बड़े चेहरे हैं, उन्होंने आज फिर से प्रेस कॉन्फ्रेंस ली और बड़ा हमला बोला है शरद पवार पर कि अजीत पवार को अब आगे बढ़ने का मौका दिया जाना चाहिए। जिस तरीके से कल अजीत पवार ने कहा था कि अब रिटायरमेंट ले लेनी चाहिए शरद पवार को, कहीं ना कहीं तो ऐसा वक्त आए कि वो रुके, उस बात को फिर से दोहराया गया है।
जी।
लेकिन इन सब में यह ध्यान जरूर रखा जा रहा है कि शरद पवार को अभी भी नेता बता रहा है अजीत पवार गुट के लोग कि सर्वोपरि नेता जो है वो शरद पवार हैं, उनके लिए कोई भी ऐसा शब्द ना निकले जिससे जो वोटर्स है, जो NCP का जो बे, बेस है, वहां पे कोई गलत मैसेज जाए।
जी बिल्कुल।
पंकज।
बिल्कुल, और जबरदस्त एक्शन आज देखने को मिलेगा दिल्ली में, जहां शरद पवार राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक कर रहे हैं और उसके बाद उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करनी है। तो हमने पीयूष कल देखा मुंबई में जबरदस्त कड़वाहट देखने को मिली। अभी तक सब कुछ ठीक चल रहा था, यानी एक दूसरे के लिए कुछ भी बुरा नहीं कर रहे थे, लेकिन कल अजीत पवार ने जबरदस्त हमले किए। उन्होंने कहा कि रिटायरमेंट ले लेनी चाहिए, खोटा सिक्का बता दिया शरद पवार ने, वो कहा कि उन्होंने चलने वाले नहीं है। और आज गद्दार के पोस्टर लग गए दिल्ली में NCP दफ्तर के बाहर। कौन कौन नेता पहुंचे हैं अभी इस बैठक में हिस्सा लेने के लिए?
जी बिल्कुल पंकज, आपको बता दें कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक अभी कुछ ही देर में शुरू होने वाली है। जो राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य हैं जो शरद पवार का समर्थन कर रहे हैं वो इस वक्त पहुंच चुके हैं शरद पवार के घर पे। आज सुबह लगभग साढ़े ग्यारह पौने बारह के आसपास शरद पवार सुप्रिया सुले के साथ और जितेंद्र आव्हाड के साथ अपने घर पर पहुंचे थे। मैं आपको तस्वीरें जरूर दिखाऊं। देखिए, शरद पवार के घर के बाहर कुछ कार्यकर्ताओं का जुटना जरूर शुरू हो गया है। ये बहुत अहम बैठक है क्योंकि इस बैठक में ही शरद पवार एक बड़ा फैसला लेने वाले हैं। अजित पवार के खिलाफ कई प्रस्ताव पारित होंगे। हालांकि ये भी बताया जा रहा है कि हो सकता है कि कानूनी लड़ाई किस तरह से आगे बढ़े, इलेक्शन कमीशन को किस तरह से अप्रोच किया जाए, इसको लेकर भी मंथन होगा। मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग तस्वीर भी दिखाना चाहता हूं जो शरद पवार के ठीक घर के बाहर है। आज हमने देखा था सुबह NCP दफ्तर के बाहर जो पोस्टर्स लगे थे उसमें कटप्पा की जगह तस्वीर जो है अजित पवार की थी, लेकिन यहाँ जो पोस्टर लगाई है देखिए, अगर मैं अपने कैमरा पर्सन मनोज को कहूंगा वो जूम करके आपको दिखाएंगे। ये जो तस्वीर है, ये जो पोस्टर लगा है जिसमें गद्दार कहा गया और ऊपर लिखा है सारा देश देख रहा है, अपनों में छुपे गद्दारों को माफ नहीं करेगी जनता, ऐसे फर्जी मक्कारों को जो पीछे कटप्पा की जगह जो चेहरा लगाया गया है वो वो प्रफुल्ल पटेल का है, वो अजीत पवार का नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कार्यकर्ताओं का यह मानना है कि बड़ा धोखा अजीत पवार से बड़ा धोखा वो प्रफुल्ल पटेल ने किया है, क्योंकि शरद पवार ने खुद प्रफुल्ल पटेल को कार्यकारी अध्यक्ष बनाया था, उनको बड़ी जिम्मेदारी सौंपी थी और वो पीठ में खंजर भोग चुके हैं शरद पवार के। ये मैसेज जो है यहाँ पे कार्यकर्ता देना चाहते हैं। जो आ, आगे जो तस्वीर है उसमें जो चेहरा है वो शरद पवार का, और जो पीछे जो शख्स खड़े हैं कटप्पा की जगह उसमें तस्वीर जो है वो प्रफुल्ल पटेल की।
जी बिल्कुल
तो ये बहुत इंटरेस्टिंग तस्वीर इस वक्त हम आपको यहाँ से दिखा रहे हैं शरद पवार के घर से।
जी, बहुत ही इंटरेस्टिंग तस्वीर अभी हमें पीयूष ने दिखाई।
और राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में बड़े।
आप देखिए किस तरह से उस पोस्टर में अब अजीत पवार नहीं है, अब अजीत पवार की जगह उसमें प्रफुल्ल पटेल को दिखाया गया, यानी बड़ा धोखा जो है प्रफुल्ल पटेल ने दिया, जिन्हें कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया था शरद पवार की तरफ से।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।